Welcome to Go4Agriculture तो आज के इस इंटिमोलोजी के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं रेस्पारेटरी सिस्टम अफ इंसेक्ट्स के बारे में तो आज के लेक्चर में हम जो तौपिक्स कवर करेंगे यज पिर जो हमारे इस तौपिक के सब तौपिक्स हैं वो है respiratory system क्या होता है respiratory system का classification कैसे किया गया insects में उसका diagrammatic representation देखेंगे और साथ-साथ उसके mechanism को देखेंगे ठीक है कि हमारा मतलम diagram से इस mechanism को समझने को चिस करेंगे उसके बाद हम देखें कौन-कौन से organs जो हैं इन्वाल्ब हैं total insect के respiration में उसके बाद पढ़ेंगे mechanism of respiration के बारे में तो चलिए start करते हैं आज के topic को तो start करने पहले मैं आप लोगो से request करना चाहूंगा कि अगर आप मेरे चैनल पे new हो तो आप हमारे चैनल को subscribe करो ताकि आपको ऐसी regular videos मिलती रहें और साथ-साथ हमारे चैनल पे बहुत सारे different courses भी start हैं जैसे कि pathology और दूशे जो आप उनको भी देख सकते हो आप उनको भी regular basis पे पढ़ सकते हो तो चलिए start करते हैं आज के topic को जो हमारा पहला topic है या फिर पहला sub topic है वो है respiratory system का introduction तो respiratory system होता क्या है हम system किस चीज को कहते हैं group of organs जो की एक similar function को perform कर रहे हो ठीक है तो उसी तरीके से क्या है एक respiratory system है जिसका main function है respiration में ठीक है तो अब जो respiration है उसका मतलब क्या होता है सांस लेना मतलब जो सांस लेने का जो process है उसको हम क्या कहते है respiration कहते है तो यहाँ पर एक word से confusion होता है फिर breathing किसको कहते है ठीक है तो अगर humans में मैं समझाओ इस चीज को तो breathing मतलब क्या हुआ कि सिर्फ inhalation of air और exhalation of air मतलब हम एक बार जो है air को inhale कर रहे हैं ले रहे हैं और exhale कर रहे हैं इतने तक ही को हम क्या कहते हैं breathing कहते हैं लेकिन अगर इसी breathing में जहां पर यह air पहुँचा और exchange side पर जाके जो air में oxygen का exchange हुआ सेल्स के बीच में और CO2 का जो exchange हुआ अगर यह process को भी involve करवा लेते हैं breathing के साथ-साथ तो हमारा complete respiration उसको उमकाइंगे complete process को respiration काइंगे तो basically respiration का मतलब क्या हुआ breathing plus exchange और breathing मैंने क्या बताया breathing मतलब inhalation of air और exhalation of air और इसको मैं बहुत precisely बोलूँ तो inhalation of क्या oxygen और exhalation of CO2 ठीक है तो अगर हम सबसे पहले respiratory system को human के context में समझेंगे कि यह हमने इसे पहले पढ़ा हुआ है और उसके बाद हम देरे-देरे insects पे जाएंगे ठीक है तो अगर एक जो respiratory system है उसके components को देखेंगे तो respiratory system के जो components है वो हैं दो मेलनी दो हैं पहला pathway यानि क्या-क्या path है यानि कहां-कहां से air हमारे body में travel करता है और दूसरा exchange site ठीक है अगर humans पे हम देखते हैं हमारे सबसे पहले air कहा आता है nose पे आता है nose से nostril में जाता है nostril से pharynx reason होते हुए trachea trachea से trachea trachea लास्ट जो end करता है alveoli पे जहां पे proper हमारा exchange of air होता है मतलब यह जो हमारा pathway है humans में और exchange site humans का क्या है alveoli जहां पे last air पहुँच रहा है तो human के case में बात करें तो pathway क्या हो गया यह लंबा सा nose से लेकिए alveoli तक आ रहे है और exchange site के हमारा alveoli है जहां पे main gases का exchange हो रहा है उसी तरीके से insects में अगर हम बात करें तो उनका भी दो component है यह component होगा complete respiratory system का यही दो component है हो सकता है कि इसमें जो organs involved है यह cells involved है वो अलग-अलग होंगे लेकिन components दो ही होगा उनमें भी first pathway तूसरा exchange site तो humans में तो pathway और exchange site हम समझ चुके है second जो है insects में तो उनका जो respirator system है उनका जो pathway होता है वो होता है spiracles trachea और trachea इसके बार में डीटेल अभी अभी अगे मतलब इसी lecture में आगे पढ़ेंगे तो spiracles, trachea और trachea जो है उसके pathway में आता है और दूसरा जो exchange site है वो आता है जो last trachea है वहाँ पे उनका exchange होता है gases का तो आप इसको याद रखना जो respirator system का जो component है वो है spiracles, trachea और trachea ठीक है और जो exchange site है वो है last trachea diffusion का मतलब क्या हुआ किसी भी चीज का या फिर कह सकते है जो हमारा air है, उसका जो transfer, उसके higher concentration से lower concentration की तरफ जब transfer होता है कोई चीज मतलब अपने higher concentration से lower concentration की तरफ उसी process को क्या कहता है diffusion कहता है जैसे हम जो air अभी inhale कर रहे है, जैसे मैं जो breathe अर जो सेल्स हैं उन्होंने रेえस किया owe oxygen को cog to to co c2 को रिलीज किया HAVE तो मेरे 150 memorize से बाहर właściwie को के जादा है और जो मेने बाहर से Zone लिया है उसमən catastan कम ज्यादा है तो देखो, बाहर वाले air में oxygen जादा है, तो ज़्यादा oxygen बाहर में, अंदर में कम है तो oxygen मेरे बाहर वाले air से कहां चला जाएगा? अंदर वाले air में eicasों चला जाएगा मतलब वहाँ अंदर का aar है, उसमें exchange हो जाएगा, oxygen वहाँ transfer हो जाएगा और जो CO2 है जो cells से जो निकला है वहाँ पर CO2 जादा है और जो बाहर से मैंने air लिया है उसमें CO2 कम है क्योंकि मैंने तो air लिया है तो वहाँ पर CO2 भी होगा O2 भी होगा तो basically जो O2 है उसका concentration मेरे बाहर वाले air में जादा था और CO2 कम था तो CO2 अंदर जाता है तो अंदर वाले air से CO2 कहा जाएगा बाहर वाले और मैंने air release करा है मतलब expire किया भी ठीक है expiration किया तो क्या हुआ कि वह air क्या होगा है release हो गया तो main जो process involved हो रहा है कि higher concentration से air जो है मतलब oxygen जो है इधर सी इधर जा रहा और CO2 इधर सी इधर जा रहा है इसी process को हम क्या कहते है diffusion कहते है ठीक है अब humans में क्या होता है कि जब air finally पहुँच जाता है alveoli के पास जहां पे exchange होता था तो वहां से वो transport होता था blood के पास ठीक है मतलब blood alveoli से attached होता था blood vessel और वहां पे वो blood में air चला जाता था और वहां से वो different different organs को पहुंचता था लेकिन अब हमें main to insects के बारे में पढ़ना है तो insect में क्या होता है air जो है directly supply होता है each and every cells या फिर कह सकते है each and every organ of the body ठीक है इसी लिए जो इनका जो system है respiratory system वो directly attached होता है एक-एक cell के साथ इसमें कोई भी involvement नहीं होता है किसका किसी भी blood यह फिर जो insect में blood नहीं कहते हैं hemolymph कहते हैं तो इनमें hemolymph का involvement होता ही नहीं है respiration में यानि यहां पर जो उनका blood यानि hemolymph जो है complete उसका जो function है वो circulatory system का ही है ठीक है इसमें कोई भी respiration में hemolymph का कोई भी involvement नहीं है ठीक है तो एक बार आप respiratory system के definition को कह सकते हैं या फिर जो एक proper जो जो complete definition कहलाएगा उसको देख लो respiratory system consists of air filled tubes or trachea which open at the surface of the thorax and abdomen through the paired spiracles मैंने पहला component क्या बताता है spiracles ठीक है the muscular valves of the spiracles closed most of the time open only to allow and uptake the oxygen and scape of the carbon dioxide overall इसका मतलब कहा है जो mechanism में देखेंगे तो यहां पर मैंने जो diagram दिखाया है यहां से मैंने कोशिस करिए कि आप humans से इन सब चीज को compare कर पाओ यहां से यह जो रहा इसका pathway है और यहां पर जो last rachea होता है वहां पर उसका exchange होता है ठीक है अब हम main जो हम बात करने वाले है insects में मैंने भी क्या बताया कि जो हर organ है इनसे का हर cell है वो directly क्या होता है attached होता है उनके tube से जहां पर क्या होता है एक्सचेंज होता है basically air का अब हम बात करते हैं सबसे पहले मैंने इसका component क्या बता है इस spiracles तो इस spiracles क्या होता है इंसेक का जो body होता है उसके lateral side पर यहीं side पर openings present होती है जो की air को enter कराने में help करता है मतों body में air को लेने के लिए help करता है तो maximum सारे insects में देखा गया है maximum 10 pairs of spiracles present होते हैं lateral side पर दो thoracic region में और art जो है abdominal region में ठीक है लेकिन ऐसा नहीं कि सारे insects में 10 pairs ही होंगे किसी में 8 हो सकता है किसी में 7 भी हो सकता है ठीक है तो इसी basis पे कि उनमें number of spiracles कितना है और उनका location क्या है जो insects का respiratory system है उसको हमने 8 type में divide किया है ठीक है तो second जो मारा topic है वो है classification of respiratory system in insects तो मैंने क्या बता है किस basis पे किया गया है 8 classification उसके number पे और दूसरा है कि उसका location क्या है तो सबसे पहला आप देख रहे हो holo new stick है ठीक है इसमें 10 pairs होते हैं 2 thorax में और 8 जो होते हैं abdomen में जैसे मैंने बताया basic type grasshopper ठीक है उसके बाद है hemi new stick ठीक है out of 10 pairs one or two are non-functional ठीक है 10 pair तो होगा लगे इसमें से 1 या 2 क्या होगा non-functional होगा third है peri new stick जिसमें 9 pairs होता है amphi new stick जिसमें 2 pairs होता है one anterior one posterior ठीक है आप example भी साथ-साथ देखते जाना maggot का example इसमें ठीक है prop new stick, metanew stick, hyponew stick and anew stick anew stick में क्या होगा all sphericals are closed ठीक है तो यह चीज़े हैं आप examination point of view से इनके examples भी याद कर लेना और ज्यादा यह tough है भी नहीं आपको इनके आगे जो हमने prefix use किया है उसका meaning पता होना चाहिए ठीक है हो लोक किसे कहते हैं है हमी किसे कहते हैं तो आपको यह सारी चीज़े इस table से याद करनी होगी ठीक है तो आप इस table को देख लेना प्रॉपर यहाँ पर वीडियो पॉस करके इसको अच्छे से पढ़ सकते हो अब जो हमारा next topic है वो है इससे related diagram इसको diagram से समझते हैं मैंने क्या बताया कि insect का जो lateral side होता है वहाँ पे openings present होती है अगर मैं इसको zoom करूं तो आप यहाँ पे देखो यहाँ पे जो insect का body है वहाँ पे side में openings दिखाए गए इसका abdomen reason है तो यहाँ पे eight होते हैं और यहाँ पे थोड़ा ऐसे दो होते हैं तो यह opening को ही हमने क्या बोला है spiracles का है और spiracles directly connected होते हैं tracheal tube से ठीक है tracheal tube का भी component है tracheal tube में ही ट्रेकी आएगा atrium आएगा यह आगे हम देखेंगे ठीक है तो basically आप यहाँ जो देख रहे हैं जो opening है को हम क्या कहते है spiracles कहते हैं अब इसको enlarge करके यहाँ पे हमने दिखाया है ठीक है आप इसको समझने को जिस करना यह रहा इसका opening spiracle जहां से O2 और CO2 को exchange होता है आप दिखाया गया O2 अंदर जाता है body के अंदर यही से CO2 निकलता भी है ठीक है और यह जो है spiracle का opening के बाद जो यह है उसको में क्या बोलते हैं यह जहां पर box बना है इसके just left side में इस reason को में कहते है tracheal tube ठीक है इसी का component होता आगे trachea और tr जो trachea है वो different different हर cell से क्या होते है attached होते है तो यह इसका एक diagrammatic representation है यहां पर जो second diagram है यह का लिखा है diagrammatic representation in TS ठीक है transverse section में दिखाया गया सामने से insects को कटा गया तो आप देखो यह रहा spiracle जो body के side से है ठीक है tracheal tube, tracheal tube से trachea निकला है main जो यह line है इसको trachea ही बोलेंगे trache tracheal tube का यह component है trachea जो lateral side से निकले हो tracheoles निकले है जो different body organs से attached है जिसे यहां पर nerve cord दिखाए गया है hurt दिखाए गया तो यह हमारा हो गया transverse section और यहां पर जो हमारा है lateral section दिखाए गया है lateral section में भी आप इस चीज को देख सकते हो side side जो green dots पना हुए है यह क्या है हमारे spiracles है यहां पर thoracic spiracle लिखा हुआ है abdominal लिखा हुआ है तो यह हमारा spiracle हो गया जो की spiracle देखो nerve cord वगरा से क्या है connected है brain से connected है तो इस diagram से मुझे यही समझाना था कि उनका arrangement क्या है और किस तरीके से इनकी components मतलब body में fit होते है अब हम जो sorry इससे पहले आप यह देखे यह जो हो गया first part spiracle component को मैं दिखा रहा हुए यहां पर second जो component है वह है tracheal tube जिसमें trachea आता है और tracheals आता है और जो इसमें important है यहां पर वह है epithelial cell मैंने अभी आपको याद होगा component में exchange site में बताया था कि last tracheal तो last tracheal में exchange क्यों होता है क्य जाते है epithelial cells जो कि क्या होते हैं बहुत पतले मतलब उसको अगर मैं नाम दू तो pavement epithelium होती है जो कि easily exchange में help करता है ठीक है तो यह epithelial cells specially present होते हैं उनके exchange sites पे जो अंदर से tracheal tube को या फिर tracheals को क्या करते है लाइन करते है अब जो मारा next topic है वो है organs involved तो मैंने पहले ही इन में तीन organs involved होते हैं सबसे पहला है spiracles, दूसरा है trachea और थर्ड है tracheals, तो spiracle किसको कहते हैं opening of trachea and have a chamber, मतलब spiracle कहा है opening of trachea है यानि tracheal tube कह सकते हैं and have a chamber or atrium with the opening and closing mechanism called valve, मतलब spiracle में valve पाय जाते हैं important चीज़े या धेहान रखना है, this regulate air passage and minimize water loss, ठीक है, each spiracle is set in a sclerotized cuticular plate called a peritreme, इसको अभी diagram से देखेंगे peritreme को इसको कहते हैं, second component है वो है trachea, जो की spiracle को, spiracle जिसको guide कर रहा है, ठीक है मतलब आगे से regulate कर रहा है, trachea are invaginations of the epidermis, the ringed appearance of the trachea is due to the spiracle ridges called tinidia, यह भी हम देखेंगे अभी, third जो है tracheoles है, tracheoles are less than one micrometer in diameter, they end blindly, blindly कहने का मतलब है, कि जैसे मालों यहां से एक tube गया, मैंने parallel ऐसे एक यहां पर tube बनाया, sorry यहां पर क्या है, यह एक tube, ठीक है, तो अगर tube आगे जाके round ऐसे blindly बंद हो जाए, आगे जाके curbly ऐसे बंद हो जाए, इसको मैं लोग कहते है, blindly हो जाना, ठीक है, तो यह क्या है, blindly होता है, in blindly and closely contact the respiring tissues, उनके साथ क्या होता है, contact में होता है, जो भी tissue respire कर रहा है, जहां पर exchange हो रहा है gases का, gases exchange occurs across trachea, जो चीज़े मैंने पहले बता दी है, अब यहां पर आप इसको diagram से समझो, ठीक है, organ कौन कौन से involved हो रहे है, सबसे पहला जो body, यह जो हमारा body wall है, ठीक है, body wall जो outer side है, वहां पर spiracle हो का opening, यह जो हमारा component जो दिखाए गया है, इसी को हम कहते है, trache tracheal tube में यह जो इस यह वाला part है, जो directly spiracle से connected, इसको हम लोग क्या कहते है, trachea कहते है, इसको और भी हम थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे, तो अब इसको trachea समझो, यह जो trachea है, आगे जाके trachea में divide होता है, और यहां पर हर trachea है, अलग-अलग cells जो होते है, अटाज होते है अब यहां पर आओ, इस diagram से हम इसको detail में समझेंगे, there are four tracheal trunks that are lateral, dorsal, ventral and visceral, helps in the passage of air, तो देखो, यह जो थाना जिसको मैं अभी तक tracheal tube कह रहा था, और जिसको मैंने trachea बोला था, सबसे पहला trachea में जो component होता है, उसको हम लोग कहते है, attrium, attrium क्या होता है, storage करता है, storage किस चीज़ का, gases का, अभी मैं बताऊंगा कि इसका use क्या है, उसके बाद यह वाला जो reason है, tracheal trunk का, tracheal trunk ही, फिर trachea से, मतब tracheal trunk ही बनाता है हमारे trachea को, तो देखो, जो second ले लिखा हुआ है, इन दी trachea, thin-walled collapsible sac like dilations are present called air sacs, यही जो है मारा trachea में जो reason है, वहापे air sacs पाय जाते है, where tenedia is absent, and it acts as oxygen reservoir, which provide buoyancy to flying and aquatic insects, aquatic insects को बयंसी चाहिए, तैरने के लिए, और flying insects को उनके body को हलका करना है, तो उनको बयंसी चाहिए, तो यह जो air sacs present है, वो help करता है, इनको बादी को light रखने में, यानि उनको aquatic insects को तैरने में, और बयंसी, flying के लिए, जो insect को चाह यह थी उन में, तो यह एक तो function हो गया, air sex का, दूसरा function क्या है, यह जो है, it provides space for growing organs, act as sound resonator and heat insulator, ठीक है, heat insulation में भी यह जो air sex है, वो help करता है, ठीक है, तो आप यहाँ पर देखो, मैंने peritream पीछे पताया था न, peritream वो reason है, body wall का, मतलब cuticle का, जहां पर, जो मतलब spiracle को guide करता है, ठीक है, spiracle को guide नहीं कह सकते, spiracle को hold किये होता है, ठीक है, मतलब, वो cuticle का layer, या फिर वो part, जो की spiracle को पकड़ के रखा हुआ है, उसको हम लोग परitream कहते है, ठीक है, तो आप यहां से साथ, आप लोग को यह चीज़े clear होगा, इन्वीज डाइग्राम से की basically, इनका structure है, वो किस तरीके से है, ठीक है, अब जो हमारा next topic है, वो है, mechanism of respiration, तो basically, mechanism को मैं दो पार्ट में समझाऊंगा, first, जब spiracle close होगा, और second, जब spiracle open होगा, तो आप मान के चलो, आप इसको imagine करना, कि spiracle अभी क्या है, close है, तो close है, तो जो air insect ने अंदर ले रख था है, तो अभी क्या हो रहा होगा, कि वो tracheal tube से होते हुए, tracheals के पास गया, और organs के पास गया, वहाँ पर air exchange होना है, क्योंकि हम जानते हैं, जो air लेके close होगा, अभी वो air में क्या होगा, कि oxygen जादा होगा, अंदर में कम होगा, तो आप exchange क्या हो जाएगा, oxygen का, मतलब cells में चला जाएगा oxygen, और CO2 आंसर रिलीज होके, tracheal tube में आ गया, अब जो tracheal tube में क्या होगा, CO2 अगन जेनरेशन जादा है, अब ये क्या होगा, open होगा, spiracle, ठीक है, मतलब अभी तक का close का condition था, exchange तक, अब ये open होगा, क्यों, क्योंकि अब जो air cells को फिर क्या चाहिए, oxygen चाहिए, जो oxygen था, बाहर वाले air में वो use होगा है, तो spiracle क्या होग अंदर air नहीं है, वहाँ का pressure डाउन हो जाएगा, तो बाहर का pressure हम जानते है, 180M pressure जादा है, तो बाहर से air क्या कर जाएगा, अंदर की जरफ रस कर जाएगा, और इस process को हम लोग क्या कहते है, inspiration कहते है, inspiration कहते है, ठीक है, तो ये जो process है, inspiration और expiration, इसको हम breathing कहते है, और जो finally ज जैसे जो हमारे इंडो पैरासाइट्स हैं या फिर ऐसे इंसेक्स जो पानी के अंदर रहते हैं तो उनमें तो इस पैरिकल्स उपन नी हो सकता कि लिए अगर वो उपन हुआ तो हमारा एर के साथ साथ वाटर भी चला जाएगा तो उनमें जो उनका जो रस्पारिकटर्स इस्टेम है वो थोड़े से स्पेस्ली डिजाइन दोते हैं उनमें क्या होता है जो उनका ट्रेक्या है ट्रेक्या क्या होगा अपने आपको इतना माइनूटली डिवाइड कर लेगा और ऐसा नेट्वर्क बनाएगा कि वो सारा trachea directly उनके surface से attached हो जाएगा मतलब उनका जो cuticle layer है उनमें जो trachea है मतलब हर reason में जाके वो trachea attached हो जाएगा और एक network बना लेगा और क्या होगा वहाँ पे spiracles absent होगे मतलब spiracles होगे भी तो non-functional होगे और जो main respiration में जो gas exchange होगा वो कहा होगा उनके cutaneous skins होगा ठीक है या फिर cuticle layer है वहाँ से उनका क्या होगा main exchange of air होगा मतलब spiracles वहाँ पे non-functional होगे तो यह special system present होता है मारे endoparasite जो के मारे body के अंदर रहते है या फिर aquatic insects में example जैसे हम gills कह सकते हैं ठीक है gill वाले region में जो mainly involved होता है ऐसे insects में या फिर ऐसे organism में जो की water के अंदर रहते हैं तो आई hope आज का lecture सबको clear है और यह पूरा mechanism है respiratory system insects में कैसा है यह सारा चीज clear हो गया होगा for watching this video till then stay tuned आप हमारे instagram channel को भी follow कर सकते हो और हमारे go for agriculture channel को आप youtube पे subscribe करो ताकि आपको ऐसी regular videos मिलती रहें जिनको भी इस lecture की pdf और ppt चाहिए तो हमारे telegram channel go for agriculture पे जाके इसको download कर सकता है तो चले मिलते हैं next lecture में